हलो फ्रेंट्स में प्रिदीप स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने एक नए वीडियो में फ्रेंट्स स्टाफ सेलेक्शन कमिशन ने वेस्टर डिजन मुंबई के केंडिडिट्स के लिए भी हेड कॉंस्टेबल मिनिस्ट्रियल इन देली पुलिस एक्जामनेशन 2022 भरती के लिए एप्लिकेशन स्टेटस चेक करने और एड्मिट का डाउनलोड करने का लिंक जारी कर दिया है इसके साथ ही एक्जाम का डेट भी अनाउंस कर दिया है और आपको पता भी होगा एक्जाम का डेट है 10 अक्टूबर 2022 से लेकर 20 अक्टूबर 2022 तर तो आप इस वीडियो पर बने रहें क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ और एड्मिट काड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको स्टाप सेलक्शन कमिशन के वेस्टर डिजन के ओफिस्यल वेबसाइट पर आना होगा आपके सुईधा के लिए इस वेबसाइट का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके उस दिये हुए लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट तक आसानी से पहुँच सकते हो इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको इसके नोटिफिकेशन सेक्शन में चले जाना है जहां पर आपको लिखावा देखने को मिलेगा काड लेकर जाना है जिसमें आपका date of birth, date, month और year के साथ अच्छे से लिखावा होना चाहिए अगर आपके photo identity काड में आपका date of birth अच्छे से लिखावा नहीं है तो आपको अपना date of birth प्रूप करने के लिए एक दूसरा certificate लेकर जाना होगा अगर आपके certificate वाला date of birth और admit card का date of birth अलग पाया जाएगा तो आपको exam देने नहीं दिया जाएगा इसके साथ आपको ये भी निर्देस दिया गया है कि इस admit card को अच्छे से समाल कर रखे क्योंकि अगर आप अपना role number खो देते हो तो आपको अपना role number दुबारा नहीं मिलने वाला है इन निर्देसों के नीचे आपको click here to check status slash download admit card लिखावा देखने को मिलेगा आपको इस पर click करना है जैसे ही आप इस पर click करोगे फिर से आप एक नए पेज पर पहुँच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपको अपना application status check करने और admit card download करने का दो option मिलेगा इन दोनों में से किसी भी एक option को यूज़ करके आप अपना status check कर सकते हो इसके साथ ही admit card download कर सकते हो तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना role number ये registration ID number यहाँ पर enter करना होगा इसके बाद आपको अपना date of birth यहाँ पर select करना होगा date of birth select करने के बाद human verify के लिए जो भी sum मिलेगा उसे solve करके यहाँ पर enter करना होगा इसके बाद search now पर click करना होगा जैसे ही आप search now पर click करोगे आपको अपने application का status देखने को मिल जाएगा इसके साथ ही आपके एजाम से 3-4 दिन पहले आपको admit card download करने का option मिलेगा आप अपना admit card download कर सकते हो इसका दूसरा option SA candidates के लिए है जिनको अपना role number पता नहीं है तो SA candidates को सबसे पहले अपने नाम का 4 character यहाँ पर enter करना होगा इसके बाद अपने father के नाम का 4 character यहाँ पर enter करना होगा जैसे ही सर्च नाव पर क्लिक करोगे आपको अपने एप्लिकेशन का स्टेटस देखने को मिल जाएगा इसके साथ ही एड्मिट काड डाउनलोड करने का ओप्षन मिलेगा आप अपना एड्मिट काड डाउनलोड कर सकते हो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर इन वीडियो आपको informative लगा हो तो वीडियो को लाइक और share करें इसके साथ ही चैनल को भी subscribe करें धन्यवाद